हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल मस्ट Study Support में। आज Profit and Loss की चौथी क्लास है। पहले तीन क्लासें हो चुकी हैं, जिनके वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है रोहन दस रुपए में ग्यारह की दर से पेंसिल खरीदता है और वह ग्यारह रुपए में दस की दर से इन्हें बेच देता है, तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगी। ठीक है, देखिए इस प्रश्न को लगाने के लिए दो मेथड है। ठीक है, पहला है बेसिक मेथड, फिर एक शॉर्ट मेथड। ठीक है, तो पहले हम बेसिक मेथड से लगा लेते हैं इसको। देखिए क्या कह रहा है, रोहन दस रुपए में ग्यारह की दर से पेंसिल खरीदता है। क्या करता है, ग्यारह की दर से पेंसिल खरीदता है। तो ग्यारह पेंसिल का सीपी खरीदता है मतलब सीपी, तो ग्यारह पेंसिल का सीपी कितना दिए है, दस रुपए। ठीक है, ग्यारह पेंसिल का सीपी है दस रुपए, तो एक पेंसिल का सीपी क्या होगा, एक पेंसिल का सीपी, एक पेंसिल का सीपी क्या होगा, दस बटा ग्यारह, यही तो होगा। ग्यारह पेंसिल का सीपी दस रुपए है, तो एक पेंसिल का सीपी कितना हो जाएगा, दस बटा ग्यारह रुपया। ठीक है, और क्या कह रहा है, वो ग्यारह रुपए में दस की दर से इन्हें बेच देता है, मतलब दस पेंसिल कितने रुपए में बेच देता है, ग्यारह रुपए में। ठीक है, तो दस पेंसिल का एसपी बेचता है मतलब एसपी, तो दस पेंसिल का एसपी कितना दिए है, ग्यारह रुपए। ठीक है, तो एक पेंसिल का एसपी कितना आ जाएगा, एक पेंसिल का एसपी, एक पेंसिल का एसपी कितना आ जाएगा, ग्यारह बटा दस रुपए। ठीक है, अब आगे देखिए, देखिए सीपी हमारा कितना निकल आया, सीपी हमारा निकल आया दस बटा ग्यारह, और एसपी कितना निकल आया हमारा, ग्यारह बटा दस। ठीक है, अब देखिए इसको हल करने के लिए क्या करेंगे, हम इनके जो हर हैं उनका क्या कर लेंगे, एलसीएम ले लेंगे। ठीक है, तो दस और ग्यारह का एलसीएम लेंगे, कितना आएगा, एक सौ दस। तो जितना एलसीएम आएगा उसका करा देंगे दोनों में गुणा, एक सौ दस का करा दिया हमने दोनों में गुणा। ठीक है, दस और ग्यारह का एलसीएम कितना आएगा, एक सौ दस, तो उनका हमने करा दिया गुणा। अब हल कर लेंगे, ग्यारह से एक सौ दस को काटेंगे कितना आएगा, दस, तो सीपी हमारा कितना आ जाएगा, दस गुणे दस कितना हो जाएगा, सौ।
दस को एक सौ दस से काटेंगे कितना आ जाएगा? ग्यारह। ग्यारह गुणा ग्यारह कितना हो जाएगा? एक सौ इक्कीस। मतलब सौ का हमने खरीदा और एक सौ इक्कीस का बेचा, तो हमको क्या हुआ? लाभ हुआ कि हानि? क्या हुआ? लाभ। कितने रुपए का लाभ हुआ? इक्कीस रुपए का। ठीक है, अब हमको क्या निकालना है? लाभ या हानि प्रतिशत। तो लाभ प्रतिशत कैसे निकालते हैं? लाभ या हानि प्रतिशत लाभ बटा सीपी गुणे सौ। ठीक है, सौ से सौ कट जाएगा, कितना आ गया हमारा? इक्कीस परसेंट। ठीक है, ये क्या हो गया हमारा आंसर। ठीक है, कौन सा विकल्प सही है? बी नंबर। ठीक है, देखिए इसमें क्या दिए था, कह रहा था दस रुपए में ग्यारह की दर से पेंसिल खरीदता है, मतलब ग्यारह पेंसिल कितने में खरीदता है? दस रुपए में, और वह ग्यारह रुपए में दस की दर से इन्हें बेच देता है। दस पेंसिल कितने रुपए में बेच देता है? ग्यारह रुपए में। तो हमने निकाल लिया, देखो ग्यारह पेंसिल का सीपी कितना दिया था? दस रुपए। तो एक पेंसिल का सीपी कैसे निकालेंगे? दस बटा ग्यारह। ठीक है, अब दस पेंसिल का एसपी, दस पेंसिल बेचता था कितने? ग्यारह रुपए में। तो एक पेंसिल कितने रुपए में बेचेगा? ग्यारह बटा दस रुपए में। ठीक है, देखिए सीपी हमारे कितना था? दस बटा ग्यारह, एसपी कितना था? ग्यारह बटा दस। अब देखिए इनको हल करने के लिए क्या करेंगे, इनके जो हर में है उनका क्या कर लेंगे हम? लासा। तो सीपी के हर में है ग्यारह, एसपी के हर में है दस, दस और ग्यारह का एलसीएम लिए कितना आ गया? एक सौ दस। उनका करा देंगे हम दोनों में गुणा, गुणा कराया कितना आ गया सीपी हमारा सौ रुपए और एसपी कितना आ गया? एक सौ इक्कीस। सौ की खरीदी और एक सौ इक्कीस की बेची, तो लाभ हमको कितना हुआ? इक्कीस रुपए का। हमको निकालना था लाभ प्रतिशत, तो उसको निकालने के लिए क्या करेंगे? लाभ बटा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है? सौ रुपए, तो इक्कीस बटा सौ गुणे सौ, हल कर लिए कितना आ गया हमारा? इक्कीस परसेंट लाभ। ठीक है, देखिए इसको शॉर्ट तरीके से कैसे लगाएंगे, देख लीजिए। हम क्या लिख देंगे? सीपी और एसपी, सीपी और एसपी। देखिए सीपी कितना दिए हुए? दस रुपए में ग्यारह की दर से पेंसिल खरीदता है, मतलब ग्यारह पेंसिल कितने रुपए में खरीदता है? दस रुपए में। तो हम क्या कर देंगे, एक पेंसिल कितने रुपए में खरीदेगा? दस बटा ग्यारह रुपए में। एक बात का ध्यान रखिएगा, जो रुपए होगा वो हमेशा ऊपर होगा और जो भी वस्तु होगी वो नीचे होगी। तो सीपी देखिए हमारा क्या आ गया? दस बटा ग्यारह। ठीक है, इसी तरह एसपी निकाल लेंगे। एसपी क्या दिया था? ग्यारह रुपए में दस की दर से इन्हें बेच देता है। तो क्या कहा हमने, जो रुपए होगा वह ऊपर होगा हमेशा और जो भी वस्तु होगी वह नीचे होगी। ठीक है, तो देखिए सीपी हमारा कितना आ गया? दस बटा ग्यारह, एसपी कितना आ गया? ग्यारह बटा दस। ठीक है, अब देखिए इनको हल करने के लिए क्या करेंगे, इनके जो हर में है उनका क्या कर लेंगे हम? एलसीएम। दस और ग्यारह का एलसीएम कितना होता है? एक सौ दस। ठीक है, उनका करा देंगे हम गुणा, करा दीजिए एक सौ दस, इधर भी करा दीजिए एक सौ दस। अब हल कर लीजिए, ग्यारह से एक सौ दस को काटेंगे कितना आ जाएगा? दस। दस गुणा दस कितना हो गया? सौ।
दस इसको काटेंगे कितना आ जाएगा, ग्यारह, तो ग्यारह गुणे ग्यारह कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस। अब देख लीजिए सीपी हमारा कितना आ गया, सौ रुपए, और एसपी कितना आ गया, एक सौ इक्कीस। ठीक है, तो हमको लाभ कितने का हुआ, लाभ हमको कितने का हुआ, सौ हमारा सीपी है, एक सौ इक्कीस एसपी है, सौ की खरीदी और एक सौ इक्कीस की बेची, तो लाभ कितना हुआ, इक्कीस रुपए। किससे, सौ से गुणे सौ। ठीक है, काट देंगे, कितना आ गया हमारा लाभ प्रतिशत, इक्कीस परसेंट। ठीक है, देखिए इसमें क्या करना था हमको, सीपी और एसपी लिख लीजिए पहले। अब देखिए कह रहा था दस रुपए में ग्यारह की दर से पेंसिल खरीदता है, खरीदना मतलब सीपी, सीपी हमारा क्या आ जाएगा, दस बटा ग्यारह। अब देखिए एक बात हमेशा याद रखिएगा, हर सवाल में यही लगेगा, ठीक है, जो रुपए होगा वो हमेशा कहाँ होगा, ऊपर, और जो भी वस्तु होगी वो हमेशा कहाँ होगी, नीचे। तो सीपी हमारा क्या होगा, दस बटा ग्यारह। अब देखिए एसपी क्या हो जाएगा, ग्यारह रुपए में दस की दर से, तो जो ग्यारह रुपए है तो रुपए हमारा ऊपर हो गया, वस्तु हमारी नीचे हो गई। ठीक है, अब देखिए इनको हल कैसे करेंगे, जो हार में है ग्यारह और दस उनका निकाल लेंगे एलसीएम, ग्यारह दस का एलसीएम निकाला कितना है, एक सौ दस, उनका करा दिया गुणा, हल कर लिया। देखिए सीपी हमारा आ गया सौ, एसपी हमारा आ गया एक सौ इक्कीस, तो लाभ हमारा कितना हो जाएगा इक्कीस। लाभ प्रतिशत निकालना था तो इक्कीस बटा सौ गुणे सौ, तो हमारा लाभ प्रतिशत कितना निकाला है, इक्कीस परसेंट। ठीक है, तो अगला सवाल देखते हैं। देखिए इसमें क्या कह रहा है, बारह वस्तुओं को रुपए दस की दर से खरीदा जाता है जबकि दस वस्तुओं को रुपए बारह की दर से बेचा जाता है, तो प्रतिशत लाभ या हानि बताइए। ठीक है, तो देखिए क्या करेंगे हम, सीपी लिख लेंगे और एसपी। ठीक है, अब देखिए सीपी कितना दिए हुए हैं, कह रहा है बारह वस्तुओं को रुपए दस की दर से खरीदा जाता है। बारह वस्तुओं को कितने में खरीदा जाता है, दस रुपए में, तो एक वस्तु को कितने में खरीदा जाएगा, दस बटा बारह। मैंने कहा था जो रुपए होगा वो कहाँ होगा, हमेशा ऊपर, और जो वस्तु होगी वो कहाँ होगी, नीचे। ठीक है, अब बेचता कितने में है, दस वस्तुओं को बारह की दर से बेचता है, मतलब बारह रुपए में दस वस्तुओं को बेच देता है, तो एक वस्तु को कितने में बेचेगा, बारह बटे दस। ठीक है, जो रुपए होगा वह हमेशा कहाँ होगा, ऊपर। ठीक है, अब देख लीजिए इनको हल करने के लिए क्या करेंगे, जो हार में दिए उनका क्या कर लेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे। तो बारह और दस का एलसीएम कितना होगा, कितना होगा, साठ। साठ काम करा देंगे, गुणा करा दीजिए। अब हल कर लीजिए इसको, बर पंचे साठ, दस पना पचास, इसको हल कर लीजिए, दस छक्का साठ, छः बरछंग बहत्तर। सीपी हमारा कितना निकला है पचास, एसपी कितना हो गया बहत्तर। पचास में कोई वस्तु खरीदी, बहत्तर में बेची तो क्या हुआ, लाभ कितने का, घटा लीजिए, बाईस रुपए का हमारा क्या आ गया लाभ। अब हमको क्या निकालना था, प्रतिशत लाभ या हानि, कैसे निकालेंगे, प्रतिशत लाभ का क्या सूत्र होता है? लाभ बटे सीपी। सीपी कितना है? पचास गुणे सौ। ठीक है, काट देंगे, पचास से कितना दो बार में कट जाएगा। ठीक है, बस दूना चवालीस परसेंट, तो लाभ प्रतिशत हमारा कितना आ गया? चवालीस परसेंट। ठीक है, कौन सा विकल्प सही है? बी नंबर। ठीक है, अब अगला सवाल देखते हैं। देखिए इसमें क्या दिया है, एक व्यक्ति रुपए छः में पाँच की दर से पेंसिल खरीदता है और रुपए पाँच में छः की दर से बेच देता है, तो उसका लाभ अथवा हानि प्रतिशत बताइए। ठीक है, तो हम क्या कर लेंगे, पहले सीपी लिख लेंगे और एसपी। ठीक है, अब देखिए सीपी देख लीजिए, कह रहा है छः रुपए में पाँच की दर से पेंसिल खरीदता है, तो एक पेंसिल कितने में खरीदेगा? छः बटा पाँच, जो रुपए होगा उसको कहाँ लिखेंगे हमेशा ऊपर। ठीक है, अब बेचता कितने में? पाँच रुपए में छः की दर से। ठीक है, मतलब छः पेंसिल कितने में बेचता है? पाँच रुपए में, तो एक पेंसिल कितने में बेचेगा? पाँच बटा छः में। ठीक है, अब जो हार में उनका क्या कर लेंगे हम, एलसीएम ले लेंगे, तो पाँच और छः का एलसीएम कितना आएगा? तीस। तीस का करा देंगे हम मल्टीप्लाई करा दीजिए दोनों में, हल कर लीजिए, पाँच छः का तीस, छः छः छत्तीस, सीपी हमारा कितना आ गया? छत्तीस। इसको हल कर लीजिए, छः पंचे तीस, पचम पच्चीस। ठीक है, अब देखिए सीपी हमारा आ गया छत्तीस, एसपी कितना है? पच्चीस। तो हमको देखिए क्या हुआ, हानि हुई कि लाभ हुआ? छत्तीस में हमने खरीदा और पच्चीस में बेच दिया, तो हमको क्या हुआ? लॉस। क्या हुआ? लॉस। कितने रुपए का हुआ? ग्यारह रुपए का। ठीक है, छत्तीस में खरीदा, पच्चीस में बेचा, तो लॉस कितने का हुआ हमारा? ग्यारह रुपए का। हमको क्या निकालना था? लॉस परसेंट। तो अब लॉस परसेंट निकाल दीजिए, क्या होता है? लॉस बटा सीपी गुणे सौ। हल कर लीजिए अब इसको, पच्चीस चौको सौ, चौको छत्तीस। ठीक है, कितना हो गया? ग्यारह में पच्चीस का गुणा कराइए, कितना आ जाएगा? दो सौ पचहत्तर बटा नौ, नौ का भाग दे दीजिए, कितना हो जाएगा? नतीजा सत्ताईस जीरो तीस सही पाँच बटा नौ परसेंट आ जाएगा। ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। तो हानि परसेंट हमारी कितनी आ गई? तीस सही पाँच बटा नौ परसेंट। ठीक है, कौन सा विकल्प सही है? ए नंबर। ठीक है, अब अगला सवाल देखते हैं। देखिए इसमें क्या दिए, कह रहा है पंद्रह रुपए में छह की दर से नींबू खरीदता है और वह पाँच रुपए में चार की दर से बेचता है, तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि हुई। ठीक है, देखो खरीदता कितने का, सीपी हमारा कितना है?
पंद्रह रुपए में छः की दर से, ठीक है। तो सीपी हमारा क्या निकाला आएगा, पंद्रह बटा छः, जो रुपया होगा वो हमेशा कहाँ होगा, ऊपर। अब एसपी क्या है, एसपी देख लीजिए कितना दिए, पाँच रुपए में चार की दर से बेचता है, तो एसपी कितना हो जाएगा हमारा, पाँच बटा चार, ठीक है। अब जो हर में है उनका क्या कर लेंगे हम, एलसीएम ले लेंगे, तो छः और चार का एलसीएम कितना होता है, बारह, बारह करा देंगे हम, मल्टीप्लाई करा दीजिए दोनों में। अब हल कर लीजिए, छः दूनी बारह, पंद्रह दूनी तीस, तीस हमारा क्या आ गया सीपी। अब एसपी का हल कर लीजिए, चार तिया बारह, पाँच तिया पंद्रह, ठीक है। तो एसपी हमारा कितना निकला है, पंद्रह, सीपी हमारा तीस है, एसपी पंद्रह है, तो हमको क्या हुआ, लॉस कितने का, पंद्रह का, ठीक है। अब हमको क्या निकालना है, लॉस परसेंट। लॉस परसेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, लॉस बटा सीपी गुणे सौ, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कट गया, तीन पचा पंद्रह, तो लॉस परसेंट हमारा कितना निकला है, पचास परसेंट, ठीक है। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर, कौन सा विकल्प सही है, सी नंबर, ठीक है। अब अगला सवाल देखते हैं। देखिए इसमें क्या कह रहा है, राम चौंतीस रुपए में आठ की दर से अमरूद खरीदता है और उन्हें संतावन रुपए में बारह की दर से बेच देता है, तो पैंतालीस रुपए का लाभ कमाने के लिए राम को कितने अमरूद बेचने होंगे, ठीक है। देखिए अभी तक लाभ या हानि परसेंट निकाल रहे थे, यह सवाल उनसे अलग है, ठीक है। तो देखिए इसको किस तरह से लगाएंगे, क्या कह रहा है, राम चौंतीस रुपए में आठ की दर से अमरूद खरीदता है, तो सीपी हमारा कितना दिए है, सीपी चौंतीस बटा आठ, चौंतीस रुपए, रुपए कहाँ होता है हमेशा ऊपर, ठीक है। सीपी हमारा क्या होगा, चौंतीस बटा आठ, और एसपी कितना दिए है, कह रहा है संतावन रुपए में बारह की दर से बेच देता है, तो एसपी हमारा हो जाएगा संतावन बटा बारह, ठीक है। और जो हार में है उनका हम एलसीएम ले लेंगे, आठ और बारह का एलसीएम कितना आएगा, चौबीस, तो हम चौबीस का करा देंगे मल्टीप्लाई दोनों में, चौबीस गुणे चौबीस। अब हल कर लेंगे, आठ तिया चौबीस, चौंतीस में तीन का गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, तीन चौको बारह, तीन त्रिक नौ एक दस, एक सौ दो, तो सीपी हमारा कितना आ गया, एक सौ दो। इनको हल कर लेंगे, बारह दूनी चौबीस, दो दो सत्ते चौदह, दो पंच दस एक ग्यारह, ठीक है। एसपी हमारा कितना आ गया, एक सौ चौदह, ठीक है। तो सीपी हमारा एक सौ दो है, एसपी हमारा एक सौ चौदह है, तो हमको क्या हुआ, लाभ। एक सौ दो की वस्तु हमने खरीदी और एक सौ चौदह में बेच दी, तो लाभ हमको कितने का हुआ, बारह रुपए का, ठीक है। तो हमसे क्या पूछ रहा था, पैंतालीस रुपए का लाभ कमाने के लिए कितने अमरूद बेचने होंगे। तो ये जो बारह रुपए का लाभ आया है ये कितने अमरूद के बेचने पर आया है, चौबीस अमरूद की। ये जो चौबीस है यही अमरूद है हमारा, ठीक है, ठीक है। तो बारह रुपए का जो लाभ हुआ है हमको कितने अमरूद के बेचने पर हुआ है, चौबीस अमरूद के बेचने पर। तो बारह रुपए का जो लाभ हुआ वो चौबीस अमरूद के बेचने पर हुआ है।
तो एक रुपए का लाभ हमको कितने अमरूद के बेचने पर होगा? कितने अमरूद के बेचने पर होगा? चौबीस बटा बारह, दो अमरूद के बेचने के बराबर होगा। ठीक है, जो एक रुपए का लाभ होगा हमको दो अमरूद के बेचने पर होगा। तो हमसे क्या कह रहा था, पैंतालीस रुपए का लाभ कमाने के लिए कितने अमरूद बेचने होंगे? जब एक रुपए का लाभ कमाते हैं हम तो दो अमरूद बेचते हैं, तो पैंतालीस रुपए का लाभ कमाने के लिए कितने अमरूद बेचने होंगे? पैंतालीस, पैंतालीस गुणे दो। ठीक है, एक रुपए का लाभ कमाते हैं तो दो अमरूद बेचते हैं। जब पैंतालीस रुपए का लाभ कमाएंगे तो कितने अमरूद बेचेंगे? पैंतालीस गुणे दो कितने? नब्बे। ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। कौन सा विकल्प सही है? ए नंबर। ठीक है, देखिए ये सवाल थोड़ा सा अलग था, देख लीजिए एक बार। देखिए क्या कह रहा था, राम चौंतीस रुपए में आठ की दर से अमरूद खरीदता है और उन्हें संतावन रुपए में बारह की दर से बेच देता है। तो हमारा सीपी कितना होगा? चौंतीस बटा आठ और एसपी कितना होगा? संतावन बटा बारह। इसको हल कर लिए तो हमारा सीपी कितना आ गया? एक सौ दो, एसपी कितना हो गया? एक सौ चौदह। तो लाभ हमको कितना हो गया? बारह रुपए का। ठीक है, ये जो बारह रुपए का लाभ हुआ है वो हमको चौबीस अमरूद के बेचने पर हुआ है। ठीक है, बारह रुपए का लाभ हुआ चौबीस अमरूद के बेचने पर हुआ है, तो एक रुपए का लाभ होगा हमको दो अमरूद के बेचने पर। तो हमसे क्या कह रहा था, पैंतालीस रुपए का लाभ कमाने के लिए कितने अमरूद बेचने होंगे? जब एक रुपए का लाभ कमाते हैं तो दो अमरूद बेचते हैं, तो पैंतालीस रुपए का लाभ कमाने के लिए हमको कितने अमरूद बेचने होंगे? पैंतालीस गुणे दो कितने? नब्बे। ठीक है, पैंतालीस रुपए का लाभ कमाने के लिए हमको नब्बे अमरूद बेचने होंगे। ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, ठीक है, तो आज की वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।